Question number 11 देखते हैं, मैं पढ़ता हूं, आप ध्यान से सुनिएगा। Prove that the parallelogram circumscribing a circle is rhombus. ये हमें प्रूफ करना है। बाकी आपको फॉर्मेट बता ही चुका हूँ कि कैसे करना है। गिवन लिखना होता है, फिगर बनानी होती है, स्टेटमेंट लिखना होता है, अगर नीडेड है तो कंस्ट्रक्शन करना होता है, फिर प्रूफ करते हैं। मैंने कहा एक Circle है और इसके चारों तरफ सर्कमस्क्राइब है ना, इसके चारों तरफ एक पैरेललोग्राम बना है। एक पैरेललोग्राम बना दिया मैंने, ये टच होते हुए निकलेगा ये, और ये अगर मैंने पैरेललोग्राम बनाया है तो इस पैरेललोग्राम का कुछ नाम भी होगा, इस सेंटर का नाम ओ। मैंने एक पैरेललोग्राम बनाया है चारों तरफ इसके सर्कमस्क्राइब्ड, मैंने इसके चारों तरफ, और जिसका नाम भी रख दिया ए बी सी और डी। ये सब गिवन में आपको लिखना है। ये कहीं ना कहीं पे टच भी तो करेंगे, अब समझिए, समझने की बारी आ गई। ये जो जहाँ पे भी पॉइंट ऑफ टच है इस Circle का, उनके नाम भी लिखे दे रहा हूँ। मान लिया हमने इसका नाम P है, इसका नाम Q है, इसका नाम R है और इसका नाम S है। ये हमने यहाँ पर फिगर कंप्लीट कर ली। अभी मुझे कुछ कंस्ट्रक्शन करने हैं इस फिगर में। क्या कंस्ट्रक्शन करना है? आप सबसे पहले तो AC को मिलाएं। AC को मिला दिया जो कि O से होके जाएगा, और O से आप radius खींच दीजिए OR और OS। ठीक है, ऐसा क्यों किया अभी पता चलेगा मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मुझे ये रोम्बस प्रूफ करना है। कौन हमें गिवन है, क्या गिवन है हमें दिया हुआ है, हमें गिवन है, गिवन है क्या, A B C D is a parallelogram, और हमें प्रूफ करना है, प्रूफ दैट करना है। क्या प्रूफ दैट करना है? A B C D is a rhombus, ये हमें प्रूफ करना है। और इसके लिए मैंने एक बनाई पूरी फिगर प्रॉपर आपको समझाई दी है। अब मैं इसमें से ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल पर काम करने जा रहा हूँ। किस ट्रायंगल पर? ट्रायंगल ए ओ एस और एंगल आर ओ सी पर। इन दो ट्रायंगल को आप देखो। अब मैं प्रूफ की तरफ जा रहा हूँ, प्रूफ कर रहा हूँ, डायरेक्ट दिखा रहा हूँ आपको। सुनिए, मैंने ट्रायंगल कंसीडर किया कौन सा, ए ओ एस एंड और कौन सा, आर ओ आर ओ सी मैंने लिया, आर ओ सी, यानी ये वाला ट्रायंगल ए एस ओ देखेंगे आप और R C O R C देखेंगे, ओ आर सी देखेंगे। सिर्फ इन दोनों पे दिमाग लगाइएगा केवल। कैसे दिमाग लगाएंगे जरा सुनो। क्या इस ट्रायंगल में ओ एस ओ आर बराबर है, हाँ बराबर है, क्यों? क्योंकि radius है इसलिए बराबर हो गया। क्या इस वाले ओ, इसमें कौन सी साइड लेंगे? ओ एस लेंगे इस वाले ट्रायंगल में, ए ओ एस में कौन सा? ओ एस बराबर हो गई किसके? ओ आर के, ओ आर के बराबर हो गई, और ये बराबर है, और ये क्या है? ये है साइड। अच्छा, फिर आप क्या करने जा रहे हैं, ये वाला एंगल कितना है? 90 डिग्री है, आपको पता है tangent और radius के बीच में 90 डिग्री होता है, ये tangent है, ये radius है, और यहाँ भी ये 90 डिग्री है। तो कौन सा ले लूँ? ए एंगल ए एस ओ, इसका नाम है angle A S O is equal to, इधर इसका नाम क्या होगा? O R C, angle O R C, और ये कितने हैं? मैं लिखे दे रहा हूँ 90 डिग्री हैं, और ये हमारा एक हमने एंगल इसमें इक्वल ढूंढ लिया। और क्या क्या बराबर है मैं करता हूँ। अच्छा, ये अगर पैरेललोग्राम है तो ये बिल्कुल सेंटर से गया है ना, यहाँ से बीच से, तो ये ओ ए और ओ सी बराबर होगा, यहाँ से भी कर लेते हैं तो क्या होगा? ओ ए इज इक्वल टू बराबर होगा ओ सी, और ये भी हमारी एक साइड आ गई। अच्छा, अब हमारा एस ए एस रूल लग जाएगा, बाई एस ए एस रूल। अगर हमने ए, ए एस ए रूल लगाया तो हमारे ये दोनों ट्रायंगल, ये ए, ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे? कॉन्ग्रुएंस हो जाएंगे। तो triangle A O S, A O S is congruence to triangle R O C, R O C, ये दोनों हमारे कैसे हो गए? कॉन्ग्रुएंस हो गए। अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंस हो गए तो हम ये कह सकते हैं कि जो ए एस है ना, ए एस वो आर सी के बराबर हो जाएगा बाई सी पी सी टी। तो हम यहाँ पे लिख देंगे by C P C T, by C P C T क्या हो जाएगा? A S is equal to R C हो जाएगा। ये वाली साइड इसके बराबर हो गई। अगर मैं सिमिलरली, अगर मैं सिमिलरली यही करूं इधर भी, तो जो ये जो ये जो डी एस है ना वो डी आर के भी बराबर हो जाएगा, क्योंकि इधर हमने ये और इसके बराबर कर लिया तो कल को हमारा ये वाला और इसके बराबर भी तो होगा, तो हमारा क्या हो जाएगा? D S is equal to D R हो जाएगा। और ये कंडीशन वन जो आपने सी पी सी टी से प्रूफ करी है, इन दोनों को अगर मैं जोड़ दूं तो आप ये कहेंगे कि जो ए एस है प्लस डी एस बराबर होगा R C plus D R के, और ए एस और डी एस मिलकर क्या होगा? ए एस और डी एस मिलकर के ए डी कह सकते हैं। ए एस और डी एस मिलकर क्या आ गया? ए डी आ गया, और बराबर में आर सी, आर सी ये वाली साइड और डी आर ये वाली साइड मिलके डी सी हो जाएगी, मिलके क्या हो गई? डी सी हो गई। अच्छा, तो आपको इसका मतलब है ये साइड और ये साइड बराबर आ गई, और ये है पैरेललोग्राम, तो ये दोनों तो पहले से बराबर थी और ये दोनों ये, ये, ये पहले से बराबर थी क्योंकि पैरेललोग्राम है। ये और ये बराबर होते ही क्या चारों साइडें बराबर हो गई? बिल्कुल हो गई। और आप यहाँ से ये लिख पाएंगे, यहाँ पे नई लाइन में लिख दे रहा हूँ, सो A B is equal to B C is equal to C D is equal to A D, और चारों साइडें बराबर हो गई, सो हम कह सकते हैं A B C D is a rhombus. ये क्या हो गया, रोम्बस हो गया, प्रूफ हो गया। क्या किया, आपको पैरेललोग्राम है तो ये साइड इसके बराबर और ये साइड इसके बराबर तो पता है आपको, चारों साइड है, पैरेललोग्राम है इसलिए आमने सामने की साइड है तो बराबर है ही, अपोजिट साइड तो बराबर है ही, आपको सभी साइडें बराबर करनी है। इसका मतलब एक साइड कोई भी ये या ये बराबर कर दो, ये ये बराबर कर दो, क्योंकि ये बराबर इसके होते ही इसके भी बराबर हो जाएगी, और ये इसके बराबर होते ही ये भी इसके बराबर, यानी चारों सभी बराबर, और चारों बराबर माने रोम्बस। रोम्बस की चारों साइडें बराबर होती हैं, एंगल का कुछ हिसाब किताब नहीं होता, डायगोनल्स इक्वल होते हैं नहीं होते हैं कोई मैटर नहीं करता। स्क्वायर होता तो हमें रोम-, इसके डायगोनल्स भी इक्वल दिखाने पड़ते हैं, लेकिन हमें उससे मतलब ही नहीं है, रोम्बस तक आए और ये काम हमने ख़त्म कर लिया। इससे पहले मैं अगले क्वेश्चन पर जाऊं, आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए।